जैहिंद नमस्कार मेरे सेर शेर नियूँ लाट लोग सारे के सारे बच्चे प्रेशन और के सब्सक्राइब की तरफ से क्योंकि इतनी स्पीड से इसकी जो कारवाई है वह पहली बार चल रही है मैंने पहले भी बोला था और उसके पिछी रिजन है आने वाली सब्सक्राइब क्योंकि जो भारत सरकार है या गरह मंत्रा ले वो चाहता है कि सेजीडी की अगली वेकेंसी भी हम इसी साल के अंदर दे दें क्योंकि आगे इलेक्सर भी आ रहे हैं आप सभी को पता है तो इसी हुझे से इतनी हड़ बढ़ती चल रही है जिसकी हदी नहीं है सबसे पहले इ इन ने स्कोर कार्ड जारी किया 27 तारी को और फिजिकल के लिए डेट दे 24 तारी अब 24 तारी को जैसे डेट आई एडमिट कार्ड भी जारी हो गए बहुत सारे बच्चों ने एडमिट कार्ड भी देख लिए उसके बाद में यह मेल रिशीव वा कि अब आपका जो 24 तारी स इन बच्चों के ने आया थे वो पूरी को पूरी डेटे भी अब चेंज हो गई तो अब यह एक नया नोटिस आया है CRPF की तरफ से डाइरेक्टर जरनल ओप CRPF की तरफ से एक नया नोटिस आया लाड़ लो यह वाला मैं बताता हूँ आपको इसको पूरा अच्छे से ओपन करके जो नोटिस है इसको भी आपको अच्छे से दिखाता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए क्या है क्या नहीं लिखावा है इसमें यह देखिए अब जो यह नया नोटिस जारी हुआ आपका यह CRPF की तरफ से ज जो आपका फिजिकल टेस्ट 24 तारीक से होना था उसी के बारे में है कि जो फिजिकल का नंबर डिकलेर हुआ था उसके बारे में जो 24 तारीक से आपका फिजिकल होना था अब वो एक पांस दो जार तेवी से होगा कब से होगा एक पांस दो हजार तेवी से यह नहीं अब ए एक मही दो हजार तेवी से आपके फिजिकल शुरू होंगे तो सभी के जो एडमिट कार्ड है वो वापस निकलेंगे दुबारा बायो मेट्रिक डाटा ओप सोर्ट लिस्ट केंडिडेट येट रिसीव फ्रॉम एससी एज अप्रूड बाई दे एक पांस दो जार तेवीस जो की 24 से शुरू आने वाला था अब वो कब से सुरू होगा लादो अब वह होगा 152023 से सुरू होगा तो जिन भी बच्चों का एडमिट कार्ड है अब एक तारिक से जब आपका शुरू होगा आप सभी के पांस में मेल आ गई होगी होगी अब एक पांस से ये पुरा का पूरा शुरू होगा हो सकता है कि आपकी डिटे भी आगे पीछे हूँ अब किसका किस दिन आए वो तो ब क्लानिंग करने में लगी हुए इसलिए जल्दी से बेकेंश को कलोज करना चाहती इसलिए साथ पहली बार हो रहा है कि केवल 12 दिन के अंदर अंदर पूरा फिजीकल लिया जा रहा है, 12 दिन में जबकि इस से पहले ऐसा कभी नहीं वा, लग बग 45 दिन से ज्यादा समय, ऐसा सी जीडी लेती है फिजीकल में, 12 दिन में के अंदर फिजीकल होगा और मैं आपको बता दू, तो मेडिकल के लिए भी आपको मातर डेड़ महीने से ज्यादा समय नहीं मिलेगा, इसलिए जब भी बच्चे फिजिकल पास कर लेते हैं, तुरंत पिरिमेडिकल के लिए आजाना लाड़ लो, ताकि अगर आपके कोई भी समस्या है, वो हम बता सके और आप उसका इलाज कर सक जाएगा, तो उसको ठीक कराने के लिए आपको समय नहीं दिया जाएगा, विदन 24 आवर्स, यहनी 24 घंटे के अंदर अंदर आपका रिमेडिकल हो गई होगा, यह पिछली बढ़ती में भी हुआ था, इस बढ़ती में भी यही नियम है, इसलिए पहले से पिरिमेडिकल करा अभी का आया वाई नोटिस है, पूरा का पूरा ओइजनल नोटिस है ज्यान रखना, और यह सबी डिपार्मेंटों को भेज दिया गया है, अब आपके एक तारिक से फिजिगल होगे, जै हिंत, जै भारत लाड़ों